हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं एंजल वन लिमिटेड की। क्विकली analysis देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो एंजल वन में आप देख रहे होगे कि स्टॉक में आज बहुत ज़्यादा स्लम्प देखने को मिला है और गैप डाउन ओपनिंग के बाद स्टॉक काफ़ी नीचे चलते ही चला गया। जो एग्जैक्ट बाइंग फिर अपन को देखने को मिली है, कहीं ना कहीं ए थ्री टू एट जीरो के अराउंड बायर्स एक्टिव हुए और फिर यहाँ से सपोर्ट बनता हुआ। सपोर्ट क्यों बनाए? क्योंकि पहले भी आप देखें ये जो जोन है इधर पे सपोर्ट पहले ही बन चुका है इस एरिए में इधर पे, इसीलिए ये सपोर्ट बनते हुए नज़र आते हुए देखने को मिला अपन को। अब जो कुछ न्यूज़ रही है और साथ ही साथ स्टॉक में आप देखेंगे कि कुछ मार्जिन्स रहे हैं जो बिगड़ गए हैं, बिकॉज इसके नतीजे रहे हैं इसी वजह से। Sales of stock broker Angel One down 9.7% at 3478 rupees after company reports declining earning margins. Company earning before depreciation, amortization and taxes margin declined to 44%, down from 53.93 last year. तो यहाँ पे आप देखें डिक्लाइन हुआ है काफ़ी डेप्रिशिएशन में, अमोर्टाइजेशन एंड टैक्सेस में, इसी वजह से ये सडन फॉल देखने को मिला। हालांकि नतीजे ठीक रहे हैं। यहाँ पे एक नज़र नतीजों पे भी डाल लेते हैं तो आपको थोड़ा बेहतर समझ आएगा। यहाँ आप देख रहे होंगे कि सेल्स जो थी इस बार 1059 CR की रही हैं। लास्ट टाइम यही जो सेल्स थी वो आप देखेंगे तो 749 CR था। तो नो डाउट यहाँ रेवेन्यू अच्छा निकल के आया। एक्सपेंसेस भी देखें तो इस बार बढ़ गए हैं क्योंकि सेल्स बढ़ी हैं, इसी वजह से एक्सपेंसेस बढ़े हैं, तो ये इजाफा जायज़ है। और लास्ट टाइम ये 424 CR के थे। ऑपरेटिंग प्रॉफिट पे नज़र डालें तो इस बार 398 CR रहा, लास्ट टाइम ये 324 CR, तो ये भी बेहतर रहा है। इसके बाद आप आते हैं अदर इनकम, इस बार 2 CR रही, लास्ट टाइम यही 11 CR थी, तो यहाँ पे काफ़ी गिरावट है। इंटरेस्ट की बात करें तो इस बार 36 CR, last time 26 CR, तो यहाँ भी गिरावट हुई है, सॉरी यहाँ पे बढ़त हो गई है क्योंकि आप देखें कि यहाँ पे इंटरेस्ट बढ़ गया है कंपनी का और 10 CR से इजाफा हुआ है। डेप्रीशिएशन यहाँ पे देखें तो 13 CR, लास्ट टाइम भी 8 CR था, तो डेप्रीशिएशन भी इस बार बढ़ा हुआ है, इसी वजह से आप देखें ये मार्जिन्स बिगड़ गए हैं कंपनी के। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स इस बार निकल के आया 351 CR, लास्ट टाइम यही 302 CR था। और नेट प्रॉफिट इस बार निकल के आया है 260 CR और लास्ट टाइम भी 228 CR। तो नेट प्रॉफिट ठीक है, लास्ट टाइम से बेहतर है दिसंबर के क्वार्टर का, बट कहीं ना कहीं मार्जिन्स बिगड़ गए, इसीलिए ये फॉल आया है। तो मार्केट को नतीजे पसंद नहीं आए एंजल वन की, क्लियरली ये है। अब ऐसा नहीं है कि एंजल वन आज गिरा है तो कल भी गिरेगा, कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि यहाँ सपोर्ट लिया है स्टॉक ने और साइडवेज है, तो कल भी अगर स्टॉक ऐसा हो सकता है तो कल साइडवेज बन सकता है। और फर्दर अगर फॉल आता है तो नीचे थोड़ा और आएगा, फिर साइडवेज होगा। क्यों होगा? क्योंकि आप देखें नीचे एक ट्रेंड लाइन है, ये वाली ट्रेंड लाइन बनती हुई नजर आ रही है, और इसी ट्रेंड लाइन में पहले यहाँ पे रेजिस्टेंस थी, अब वो सपोर्ट का काम करेगी, तो ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा स्टॉक। 3230 मैक्सिमम इसका नीचे सपोर्ट बनते हुए नजर आएगा। यहाँ पे भी एक और जो न्यूज़ थी उसी में ही हैगा। आप देखें despite fall stock remains comfortably above 50 day average of 3193 rupees, average rating of 7 analyst close to equivalent of buy with no analyst underweight on the stock. तो अभी भी बाय रेटिंग हैगी और स्टॉक में एज एन फॉल के बावजूद भी आप देखें कोई एज एन मेजर कंसर्न्स नहीं है स्टॉक को लेके। तो कल के दिन अभी स्टॉक फिर से बुलिशनेस दिखा सकता है, साइडवेज जरूर रह सकता है कुछ दिनों, फिर बाकी देखें तो स्टॉक फिर से उतनी ही तेज़ी से भागेगा जैसा भी भाग रहा था, क्योंकि एंजल वंस के अगर आप रिटर्न्स कैप्चर करें तो बहुत ही अल्टीमेट रिटर्न्स निकाले हैं स्टॉक ने। और ज़्यादा नहीं कहूँगा, अगर स्टॉक के आप अक्टूबर से रिटर्न्स पकड़ते हैं तो भी आपको समझ आ जाएगा 113% तो अभी निकाल दिया है। और जो लोग इसको बहुत पहले से होल्ड कर रहे हैं, ऑलमोस्ट मार्च से जब से निफ्टी बुलिश हुआ था, तो आप देखें कि ऑलमोस्ट 300% के आसपास के रिटर्न्स निकाले हैं एंजल वन ने। तो एंजल, एंजल वन बहुत अल्टीमेट स्टॉक है और 2023 में तो एक अलग ही लेवल का स्टॉक चलते हुए नजर आया, मल्टी बैगर की लिस्ट में ही हैगा ये। बाकी आप देखें तो स्टॉक का डिविडेंड भी आने वाला है अभी कुछ ही दिनों में। यहाँ पे देखें ट्वेंटी थर्ड इसका एक्स डेट है, अमाउंट है ट्वेल्व पॉइंट सेवन जीरो रुपीज़ और पेमेंट डेट है इसकी फोर्टीन्थ फेब। तो डिविडेंड आएगा तो मे भी उस दिन थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, अदरवाइज स्टॉक साइडवेज के साथ फिर बुलिश मोमेंटम देखने को मिलेगा। तो कल की बात करें कि कल स्टॉक कहाँ जाएगा अपना, तो आप देखें कि कल अगर स्टॉक बुलिश होता है बाय एनी मीन्स साइडवेज रहता है या थोड़ी बुलिशनेस अगर दिखाएगा तो पहला टारगेट अपना रहेगा यहाँ ऊपर की दिशा में, वो अपना रहेगा थर्टी फोर हंड्रेड, यहाँ कहीं पे सॉरी थ्री थ्री सेवन फाइव ये एक मान सकते हैं क्योंकि यहाँ ट्रेंड लाइन का हर्डल है। दूसरा ये सस्टेन करेगा तो फिर इसके बाद ऊपर आप निकलेगा थर्टी फोर हंड्रेड के आसपास यहाँ जाएगा। तीसरा सब अपना जो टारगेट ऊपर की दिशा में रहेगा वो थ्री फोर फाइव सिक्स टू के आसपास। ये तीन छोटे से टारगेट ले रहे हैं अपन, बड़े नहीं लेंगे क्योंकि जितनी फॉल हुई है उतनी रिकवरी तो नहीं होगी, बट कहीं ना कहीं अगर यहाँ से स्टॉक बुलिश होता है और थोड़ी रिकवरी लेता है जैसे तीन या चार परसेंट की, तो स्टॉक थ्री फोर सिक्स जीरो के आसपास की रेंज में आ जाएगा। बात कर लें कि स्टॉक में सपोर्ट कहाँ बनेगा, तो फर्दर फॉल अगर स्टॉक दिखा रहा है तो सपोर्ट थ्री टू सेवन नाइन पे आज लिया है, तो एक तो यही हो गया। दूसरा इसी लाइन में अगर सपोर्ट स्टॉक जाएगा तो ट्रेंड लाइन के ऊपर three four sorry three two four zero के आसपास ये नेक्स्ट सपोर्ट बनेगा यहाँ पे, क्योंकि इसके नीचे स्टॉक थोड़ा वीक होने लगेगा और इसके बाद आप देखें चैनल ब्रेक हो जाएगा, अगर फर्दर नीचे आता है तो चैनल ब्रेक हो जाएगा तो वीकनेस बढ़ेगी, तो कहीं ना कहीं ट्रेंड लाइन के ऊपर सपोर्ट ऑब्वियसली बनेगा, हंड्रेड परसेंट बनेगा, बायर्स कहीं ना कहीं एक्टिव होंगे यहाँ पे। तो होपफुली अब सारी चीज़ें क्लियर होंगी एंजल वन में। वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.